डिवाइड रूल को किस तरह से जब फंक्शंस आपके डिवाइड के फॉर्म में होगा तो किस तरह आपको डिफरेंशिएट करना है, मल्टीपल के फॉर्म में होगा तो किस तरह से आपको डिफरेंशिएट करना है। बट आपके सामने कुछ और एक और चैलेंज है बच्चों, चैलेंज ये होगा कि कुछ ऐसे फंक्शन है ना, ना तो डिवाइड रूल लगेगा, ना ही आपके मल्टीप्लाई रूल लगेगा, और ना भी जो भी आपने प्रीवियस फार्मूला आपने पढ़ाए हैं प्रीवियस स्लाइड्स में डिफ्रेंसिएशन का एक भी नहीं लगेगा। तो उस टाइप की फंक्शंस को किस तरह से डिफ्रेंशिएट करेंगे, तो उसी के लिए यहाँ पे निकल के आ जाता है बच्चों chain rule. और chain rule काफ़ी इंपॉर्टेंस होगा, ठीक है ना, हम काफ़ी इस्तेमाल होते हैं आगे चल के, ठीक है ना। तो जो chain rule हमारा है, इस chain rule में सबसे पहले chain rule किस फंक्शंस के लिए लगाएंगे, तो बच्चों ये जो chain rule लगाते हैं ना, हम composite functions के लिए लगाते हैं। किसके लिए लगाते हैं? composite functions के लिए लगाते हैं। तो सबसे पहले जानेंगे कि composite functions क्या होता है, ठीक है ना, कि कंपोजिट फंक्शन हम किसको बोलते हैं। तो बच्चों सिंपल भाषा में समझ जाओ, composite functions को थोड़ा सा मैथमेटिक्स में अलग तरह से डिफाइन करते हैं, बट हमें सिंपली समझाना है कि कंपोजिट फंक्शन बोलते हैं किसको। फंक्शन के अंदर फंक्शंस होते हैं, या जैसे मैं कैसे समझाऊं, अगर आपके सामने y equal to sine log x है, यानी कि जहां पे लॉग हम सिंपल साइन के अंदर x पढ़ते थे, ठीक है ना, ये x, ठीक है, इस x को क्या बोलते हैं, आर्गुमेंट बोलते हैं, ठीक है, आर्गुमेंट इसको बोलते हैं। तो जहां पे साइन फंक्शन के अंदर आर्गुमेंट है वहां पे क्या है, लॉग एक्स है, ठीक है, जहां पे आर्गुमेंट है वहां पे क्या हो गया, लॉग फंक्शन हो गया। तो इसी को बोलते हैं कंपोजिट फंक्शन। जब फंक्शंस के अंदर आपको फंक्शंस मिलेगा, और इस तरह से कई सारे आपको टर्म मिलेगा कंपोजिट फंक्शंस के एग्जांपल मैं दे रहा हूं। Log x square plus two हो गया, एल्जेब्रिक फंक्शंस है, y equal to sine three x square plus four x plus five, ये भी आपके कंपोजिट फंक्शंस है। या y equal to log के आर्गुमेंट में साइन स्क्वायर एक्स, ये भी आपके कंपोजिट फंक्शन है। या आपके सामने मिलेगा साइन लॉग का भी argument x square plus two मिल जाएगा। तो फंक्शंस के अंदर कई सारे फंक्शंस मिलके एक नई फंक्शंस बनती है, यानी दो या दो से अधिक फंक्शंस मिला के अगर एक नई फंक्शंस मिलेगा तो उसको हम क्या बोलते हैं बच्चों, composite functions मिलते हैं। हालांकि मैथमेटिक्स में आपको थोड़ा सा अलग देखने को मिलेगा, क्योंकि कंपोजिट फंक्शन देखने में कुछ ऐसे मिलेगा, लेकिन वहाँ डोमेन की तरह से डिफाइन किया गया। तो यहाँ पे शायद इसकी नीड नहीं है, हम सिंपल फंक्शन के एग्जाम्पल देख लेते हैं कि कौन कौन से कंपोजिट फंक्शन है, वो आपको देखने से पता चल जाना चाहिए। इससे पहले जो भी आपने पढ़ा है, लॉग के अंदर एक्स पढ़ा है या लॉग के अंदर x plus b linear function पढ़े, लीनियर फंक्शन से आगे आपने कोई भी ऐसा फंक्शन अभी नहीं देखा है, ठीक है ना। जैसे यहाँ पे आपको क्वाड्रेटिक मिल गया, ये ट्रिगोनोमेट्रिक फंक्शन मिल गया, एक्स स्क्वायर प्लस टू ये भी क्या है आपके सामने क्वाड्रेटिक फंक्शन है, ठीक है ना। उससे पहले आपकी लॉगरिथम है, फिर जाके ट्रिगोनोमेट्रिक फंक्शन है। तो इस तरह फंक्शंस जब आप देखोगे तो आपको क्या समझ में आना चाहिए, ये सारे के सारे क्या है, composite functions है। तो इसी टाइप की फंक्शंस को बच्चों हमें क्या करना है, डिफ्रेंशिएट करना है।